C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा बारह के लिए हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो।
पाठ सात। कवि Sooryakant Tripathi NIrala. पृष्ठ संख्या उनतालीस से चौवालीस तक। बादल राग।
पृष्ठ संख्या उनतालीस।
कवि परिचय। Sooryakant Tripathi NIrala. जन्म सन 1899 महिषादल, बंगाल के मेदिनीपुर ज़िले में। पारिवारिक गाँव गढ़ाकोला, उन्नाव, उत्तर प्रदेश। प्रमुख रचनाएँ अनामिका, परिमल, गीतिका, बेला, नए पत्ते, अणिमा, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, जो कविता संग्रह हैं। चतुरी चमार, प्रभावती, बिल्लेसुर बकरीहा, चोटी की पकड़, काले कारनामे, जो गद्य हैं। आठ खंडों में निराला रचनावली प्रकाशित। समन्वय मतवाला पत्रिका का संपादन। निधन सन 1961 इलाहाबाद में। नव गति नव लय ताल छंद नव, नवल कंठ नव जलद मंद रव। नव नभ के नव विहग वृंद को, नव पर नव स्वर दे। कविता को नया स्वर देने वाले निराला छायावाद के ऐसे कवि हैं, जो एक ओर कबीर की परंपरा से जुड़ते हैं तो दूसरी ओर समकालीन कवियों के प्रेरणा स्रोत भी हैं। उनका यह विस्तृत काव्य संसार अपने भीतर संघर्ष और जीवन, क्रांति और निर्माण, ओज और माधुर्य, आशा और निराशा के द्वंद्व को कुछ इस तरह समेटे हुए है कि वह किसी सीमा में बंध नहीं पाता। उनका यह निर्बंध और उदात्त काव्य व्यक्तित्व कविता और जीवन में फांक नहीं रखता। वे आपस में घुले मिले हैं। उल्लास शोक, राग विराग, उत्थान पतन, अंधकार प्रकाश का सजीव कोलाज है उनकी कविता। जब वे मुक्त छंद की बात करते हैं तो केवल छंद, रूढ़ियों आदि के बंधन को ही नहीं तोड़ते, बल्कि काव्य विषय और युग की सीमाओं को भी अतिक्रमित करते हैं।
विषयों और भावों की तरह भाषा की दृष्टि से भी निराला की कविता के कई रंग हैं। एक तरफ़ तत्सम सामासिक पदावली और ध्वन्यात्मक बिंबों से युक्त राम की शक्ति पूजा और कठिन छंद साधना का प्रतिमान तुलसीदास है तो दूसरी तरफ़ देशी टटके शब्दों का सौंधापन लिए कुकुरमुत्ता, रानी और कानी, महंगू महँगा रहा जैसी कविताएँ हैं। धिक जीवन जो पाता ही आया विरोध, कहने वाले निराला उत्कट आत्मशक्ति और अद्भुत जिजीविषा के कवि हैं, जो हार नहीं मानते और निराशा के क्षणों में शक्ति की मौलिक कल्पना कर शक्ति का साधन जुटाते हैं।
पृष्ठ संख्या चालीस, कविता परिचय।
इसीलिए इस शक्ति साध्य कवि निराला को वर्षा ऋतु अधिक आकृष्ट करती है, क्योंकि बादल के भीतर सृजन और ध्वंस की ताकत एक साथ समाहित है। बादल उन्हें प्रिय है, क्योंकि स्वयं उनका व्यक्तित्व बादल के स्वभाव के करीब है। बादल किसान के लिए उल्लास एवं निर्माण का तो मजदूर के संदर्भ में क्रांति एवं बदलाव का अग्रदूत है। बादल राग कविता अनामिका में छह खंडों में प्रकाशित है। यहाँ उसका छठा खंड लिया गया है। लघु मानव यानी आम आदमी के दुख से त्रस्त कवि यहाँ बादल का आह्वान क्रांति के रूप में कर रहा है, क्योंकि विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते। किसान मजदूर की आकांक्षाएँ बादल को नव निर्माण के राग के रूप में पुकार रही हैं। क्रांति हमेशा वंचितों का प्रतिनिधित्व करती है। इस अर्थ में भी छोटे को देखा जा सकता है। अट्टालिका नहीं है रे में भी वंचितों की पक्षधरता की अनुगूंज स्पष्ट है। बादलों के अंग अंग में बिजलियाँ सोई हैं। वज्रपात से उनके शरीर आहत भी हों तो भी हिम्मत नहीं हारते बार बार गिरकर उठते हैं। गगन स्पर्शी स्पर्धाधीर ये बादल दरअसल वीरों का एक प्रमत्त दल दिखाई देते हैं। चूँकि ये विप्लव के बादल हैं, इसलिए गर्जन तर्जन अमोघ हैं। गर्मी से तपी झुलसी धरती पर क्रांति के संदेश की तरह बादल आए हैं। हर तरफ़ सब कुछ रूखा सूखा और मुरझाया सा है। अकाल की चिंता से व्याकुल किसान हाड़ मात्र ही रह गए हैं। जीर्ण शरीर, त्रस्त नयन मुख।
पूरी धरती का हृदय दग्ध है। ऐसे में बादल का प्रकट होना प्रकृति में और जगत में कैसे परिवर्तन घटित कर रहा है, कविता इन बिंबों के माध्यम से इसका अत्यंत सजल और व्यंजक संकेत करती है। धरती के भीतर सोए अंकुर नवजीवन की आशा में सिर ऊँचा करके बादल की उपस्थिति दर्ज कर रहे हैं। क्रांति जो हरियाली लाएगी, उसके सबसे उत्फुल्ल धारक नए पौधे छोटे बच्चे ही होंगे। समीर सागर के विराट बिंब से निराला की कविता शुरू होती है। यह इकलौता बिंब इतना विराट और व्यंजक है कि निराला का पूरा काव्य व्यक्तित्व इसमें उमड़ता घुमड़ता दिखाई देता है। इस तरह यह कविता लघु मानव की खुशहाली का राग बन गई है। इसीलिए बादल राग एक ओर जीवन निर्माण के नए राग का सूचक है तो दूसरी ओर उस भैरव संगीत का जो नव निर्माण का कारण बनता है।
पृष्ठ संख्या इकतालीस।
बादल राग। तिरती है समीर सागर पर अस्थिर सुख पर दुख की छाया। जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विप्लव की प्लावित माया। यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से घन, भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर उर्मे पृथ्वी के। आशाओं से नवजीवन की ऊँचा कर सिर ताक रहे हैं ए विप्लव के बादल। फिर फिर बार बार गर्जन वर्षण है मूसलधार। हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर वज्र हुंकार। अशनि पात से शापित उन्नत शत शत वीर, क्षत विक्षत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर। हँसते हैं छोटे पौधे लघु भार, शस्य अपार, हिल हिल खिल खिल, हाथ हिलाते तुझे बुलाते, विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते।
पृष्ठ संख्या बयालीस।
अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जल विप्लव प्लावन। क्षुद्र प्रफुल्ल जलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता है शैशव का सुकुमार शरीर। रुद्ध कोश है शुद्ध तोष, अंगना अंग से लिपटे भी आतंक अंक पर कांप रहे हैं। धनी वज्र गर्जन से बादल, त्रस्त नयन मुख ढांप रहे हैं। जीर्ण बाहु है शीर्ण शरीर, तुझे बुलाते कृषक अधीर, ए विप्लव के वीर। चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्र ही है आधार, ए जीवन के पारावार।
पृष्ठ संख्या तैंतालीस।
अभ्यास। कविता के साथ। प्रश्न एक। अस्थिर सुख पर दुख की छाया। पंक्ति में दुख की छाया किसे कहा गया है और क्यों? प्रश्न दो।
अशनिपात से शापित उन्नत शत शत वीर पंक्ति में किसकी ओर संकेत किया गया है? प्रश्न तीन, विप्लव रव से छोटे ही हैं शोभा पाते पंक्ति में विप्लव रव से क्या तात्पर्य है? छोटे ही हैं शोभा पाते, ऐसा क्यों कहा गया है? प्रश्न चार, बादलों के आगमन से प्रकृति में होने वाले किन-किन परिवर्तनों को कविता रेखांकित करती है? व्याख्या कीजिए। प्रश्न एक, तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया। जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विप्लव की प्लावित माया। प्रश्न दो, अट्टालिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंक पर ही होता जल विप्लव प्लावन। कला की बात। प्रश्न एक, पूरी कविता में प्रकृति का मानवीकरण किया गया है। आपको प्रकृति का कौन सा मानवीय रूप पसंद आया और क्यों? प्रश्न दो, कविता में रूपक अलंकार का प्रयोग कहां-कहां हुआ है? संबंधित वाक्यांश को छांट कर लिखिए। प्रश्न तीन, इस कविता में बादल के लिए ए विप्लव के वीर, ए जीवन के पारावार जैसे संबोधनों का इस्तेमाल किया गया है। बादल राग कविता के शेष पाँच खंडों में भी कई संबोधनों का इस्तेमाल किया गया है, जैसे अरे वर्ष के हर्ष, मेरे पागल बादल, ए निर्बंध, ए स्वच्छंद, ए उद्दाम, ए सम्राट, ए विप्लव के प्लावन, ए अनंत के चंचल शिशु सुकुमार। इन संबोधनों की व्याख्या करें तथा बताएँ कि बादल के लिए इन संबोधनों का क्या औचित्य है। प्रश्न चार, कवि बादलों को किस रूप में देखता है? कालिदास ने मेघदूत काव्य में मेघों को दूत के रूप में देखा। आप अपना कोई काल्पनिक बिंब दीजिए। प्रश्न पाँच, कविता को प्रभावी बनाने के लिए कवि विशेषणों का सायास प्रयोग करता है, जैसे अस्थिर सुख। सुख के साथ अस्थिर विशेषण के प्रयोग ने सुख के अर्थ में विशेष प्रभाव पैदा कर दिया है। ऐसे अन्य विशेषणों को कविता से छांट कर लिखें तथा बताएँ कि ऐसे शब्द पदों के प्रयोग से कविता के अर्थ में क्या विशेष प्रभाव पैदा हुआ है।
पृष्ठ संख्या चवालीस।
शब्द छवि, रुद्ध,
रुका हुआ,
क्षुब्ध,
यानी अशांत, क्रुद्ध, खिन्न, दुखी,
अंक,
यानी हृदय,
शीर्ण,
यानी क्षीण,
कृषक,
यानी किसान,
विप्लव,
यानी क्रांति, बाढ़,
दग्ध,
यानी तप्त, तपा हुआ,
रणतरी,
यानी युद्ध की नौका,
प्लावित,
यानी बहा दिया गया,
भेरी गर्जन,
यानी बड़ा ढोल,
सुप्त,
यानी सोया हुआ,
अशनिपात,
यानी वज्रपात,
क्षत विक्षत,
यानी लहूलुहान, बुरी तरह से घायल,
हत,
यानी घायल, मारा हुआ,
शस्य।
यानी हरा।
इसी के साथ आरोह भाग दो का यहाँ समाप्त हुआ।
पाठ सात।
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.